हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? होप सब अच्छे ही होंगे। आज हम क्लास सिक्स का साइंस का चैप्टर फिफ्थ करने जा रहे हैं, that is separation of substances. करते हैं स्टार्ट। इस चैप्टर में है क्या ऐसा? सेपरेशन ऑफ सब्सटेंसेस का फर्स्ट पेज करते हैं। आप इसको रीड ज़रूर कर लेना, मैं इसको एक्सप्लेन करते हुए चलती हूँ। ओके, स्टार्ट करते हैं। There are many instances when we notice a substance being separated from a mixture of materials. हम देखते हैं कि काफ़ी सारी चीज़ें देखते हैं जो कि अपने मिक्सचर से अलग होती है, मटेरियल से उनको अलग कर रहे होते हैं हम। जैसे कि आप एग्जांपल देख सकते हैं टी लीव्स का। Tea leaves are separated from the liquid with the strainer while preparing tea. जब आप टी बनाते हो, चाय बनाते हो, तो उस चाय की पत्तियों को अलग करते हो ना, जैसे स्टेनर जो छलनी होती है उसमें आप चाय छानते हो तो चाय अलग निकल जाती है और जो चाय की पत्तियाँ होती हैं वो अलग रह जाती हैं। और ऐसे ही ग्रेन, ग्रेन को भी आप सेपरेट करते हैं स्टॉक्स हार्वेस्टिंग के टाइम पे। मिल्क और कर्डर कर्ड होती है उनको चर्न करते हैं तो बटर बनाने के लिए, उसको सेपरेट करने के लिए। सो कॉटन, जो कि आपने चैप्टर थ्री में पढ़ा था, जो कॉटन में से कॉटन के सीड्स को अलग किया जाता है। सो, आप अगर पोहा खाते हो या सॉल्टेड दलिया खाते हो, अगर उसमें चिलीज़ गिरी होती है, मिर्चें होती हैं, तो आप उन मिर्चों को भी अलग ही निकालते हो अपने हैंड से, है ना। सो, इसमें क्या बताया गया है कि हम अलग कर रहे हैं सब्सटेंसेस को। Suppose you are given a basket containing mangoes and guavas and asked to separate them, what would you do? अगर आपको एक बास्केट दी जाती है और आपको कहा जाता है कि मैंगोज और गुआवास को सेपरेट कर दो, तो आप अपने हैंड से कर दोगे उनको अलग-अलग, कोई मुश्किल काम नहीं। सो सेपरेशन ये चीज़ होती है, उनको अलग करना। देखिए ये इधर भी फाइव पॉइंट टू फिगर में क्या दे रखा है, butter is taken out by churning milk और कर्ड, कर्ड्स। मतलब मिल्क को घुमा घुमा के चर्न करके क्या निकाला जाता है, बटर उससे। So activity one, the purpose of separation and the way separated components are used is mention in column two and three. देखते हैं आगे। देखिए 5.1, why do we separate substances. हम सब्सटेंसेस को सेपरेट क्यों करते हैं, अलग क्यों करते हैं। फर्स्ट में है सेपरेशन प्रोसेस, सेकंड बॉक्स में है purpose for which we do the separation, and third में है what do we do with the separated components. First है सेपरेट स्टोन्स फ्रॉम राइस। अगर आपको चावलों में से स्टोन्स निकालने हैं तो आप कैसे निकालोगे? जाहिर सी बात है हाथों से भी निकाल सकते हो, हैंड पिकिंग से। A purpose for which we do the separation, to separate two different but useful components. क्या है उस चीज़ को सेपरेट करने का पर्पस?
कि हम दो चीज़ों को सेपरेट कर रहे हैं। What do we do with the separated components, हम क्या करेंगे इन सेपरेटेड कंपोनेंट्स? जाहिर सी बात है उन स्टोन्स का कोई काम तो है नहीं, उनको फेंक ही देंगे हम। नेक्स्ट है, सेकंड है churning milk to obtain butter. Milk को हम चर्न करते हैं बटर निकालने के लिए, किस पर्पज़ से? ताकि जो, अ, नॉन यूजफुल कंपोनेंट्स हैं उनको रिमूव कर दे, और क्या होएगा, जो इम्प्योरिटीज़ हैं उनको हम फेंक देते हैं, थ्रू कर देते हैं। थर्ड है separate tea leaves to remove impurities और हार्मफुल कंपोनेंट्स, इसलिए करते हैं हम, we use both the components. अब आप चाय बनाते हो तो चाय की पत्तियाँ और चाय को आप अलग करते हो ना, सो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई है। आगे है मेथड्स ऑफ सेपरेशन। आपके इस बहुत सारे मेथड्स हैं, hand picking, threshing, sieving, winnowing, condensation, evaporation, saturation, बहुत सारे आपके ना मेथड्स हैं जिनका आपको मतलब पता होना चाहिए। हर एक के साथ आपको एक एक्टिविटी दी गई है जिससे आपको ईजिली क्लियर हो जाएगा। करते हैं स्टार्ट। ये चीज़ तो आपको पता चल गई है कि सब्सटेंसेस को हम सेपरेट करते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स आपने देख ही ली है जो आपको डे टू डे लाइफ में देखने को भी मिलेंगे, जैसे कि चाय, टी जब आप बनाते हो, आप अपनी सब्जी में से हरी मिर्ची निकालते हो, वो भी सेपरेट करना हुआ है ना। तो अब करते हैं सेपरेट करते कैसे हैं, क्या-क्या मेथड्स हो सकते हैं सेपरेट करने के। फर्स्ट है हैंड पिकिंग। हैंड पिकिंग हाथ से ही, किससे लिंक कर रहा है? हाथ, मतलब हाथ से ही उठा के हम सेपरेट कर रहे हैं उस चीज़ को। आइए देखते हैं activity 2। Bring a packet of grain purchase from a shop to the classroom. Now spread the grain on a sheet of paper. Do you find only one kind of grain on the sheet of paper? Are there pieces of stones, husk, broken grain and particulars of any other grain in it? अब वो कह रहे हैं कि आप एक ग्रेन का ना ग्रेन लेके आओ और आप उसको एक शीट ऑफ पेपर पे बिखेर दो, तो आप उसमें क्या आपको खाली ग्रेन ही दिखेगी, उसमें पत्थर, कंकड़, काफ़ी सारी चीज़ें मिलती है ना। तो अब उनको आप, अ, अलग करोगे, कैसे करोगे? इस मेथड में क्या बताया गया है, this method of hand picking can be use for separating slightly larger impurities. अब जो आपको स्टोन भी दिख जाएगा, आ, ये सारी सारी चीज़ें आपको दिख जाएगी ना, स्टोन, हस्क, डर्ट, ये तो आपको दिख ही रही है सामने। तो इसको रिमूव तो आप अपने हाथ से कर सकते हो ना, जैसे पल्सेज होती हैं, दालें होती हैं, आप उसमें देख सकते हो हाथ से ही सेपरेट कर दिया जाता है उनको। So the quantity of such impurities is usually not very large. In such situation, we find that ha-, hand picking is a convenient method of separating substances. Hand picking कब बेस्ट है? जब जो चीज़ हमको ईजिली विजिबल हो, हम आसानी से देख सकते हो उस चीज़ को और अलग कर सकते हो, और काफ़ी ज़्यादा इम्प्योरिटीज़ ना हो तब। हो गया क्लियर ये वाला मेथड।
नेक्स्ट है threshing. You must have seen bundles of wheat or paddy stalks lying in the fields after harvesting the crop. Stalks are dried in the sun before the grain is separated from them. इसमें क्या कह रहे हैं कि आपने कभी देखा होगा हार्वेस्टिंग के टाइम पे, जो ग्रेन्स होती है, वीट होता है, हार्वेस्ट के टाइम पे देखा होगा उसको ड्राई कर दिया जाता है सन के सामने, फिर उसको सेपरेट किया जाता है। सो, जो खेतों में होती है वीट वो तो इतनी सारी होती है, तो इस सबको हाथों से कैसे करेंगे हम सेपरेट? ये तो थोड़ी है जैसे आपने हैंड पिकिंग में कर दिया, एक एक दाना लेके ऐसे ऐसे करके सेपरेट कर देंगे, नहीं ना। तो इसमें कौन सा मेथड यूज़ होएगा? थ्रेशिंग। थ्रेशिंग क्या होती है? The process that is use to separate grain from stalks is threshing. आप इस पिक्चर में देख सकते हैं थ्रेशिंग की जा रही है। काफ़ी सारे जो वो वीट होते हैं उनको इकट्ठा करके एक नीचे ना प्लेटफॉर्म सा बनाया जाता है और उसके ऊपर झाड़ते हैं। तो वो वीट उनको झाड़ेंगे ना तो उसमें से क्या निकलेंगे? Wheat. In the process, the stalks are beaten to free grain seeds. Sometimes threshing is done with the help of bullocks. Machines are also used to thresh large quantities of grain. आजकल तो मशीनें भी हैं, उनसे भी की जा सकती है, बुलक्स भी करती है, है ना। तो आइए एक बार इसको आप प्रॉपर पढ़ लीजिए। Stalks are dried in the sun before the grain is separated from them. Each stalk has many grain seeds attached to it. Imagine the number of grain seeds in the hundreds of bundles of stalk lying in the field. How does the farmer separate grain seeds from those bundle of stalk? कि इतने सारे जो ग्रेन होती हैं, सीड्स होते हैं, तो उनको सेपरेट कैसे करता है farmer? One may pluck mangoes और गुआवास फ्रॉम द ट्रीज. हम मैंगोस और गुआवास, अमरूद और जो आम होते हैं उनको तो हम प्लग कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं पेड़ों से, पर ग्रेन सीड्स तो बहुत छोटे छोटे होते हैं, इनको कैसे अलग किया जाएगा? So plucking them from their stalks would be impossible. हाथों से ऐसे करना तो बिल्कुल ही इम्पॉसिबल है। How does one separate grain seeds from their stalks? कैसे सेपरेट किया जाता है? With the help of threshing. So so ऐसे थ्रेशिंग की जाती है कि स्टॉक्स काफ़ी सारे इनको इकट्ठा करके ग्रेन के, सो उनको मारा जाता है ताकि वो अलग-अलग ग्रेन सीड्स अलग हो सके। नेक्स्ट मेथड है विनोइंग। विनोइंग क्या होता है? विनोइंग का मतलब आप ये याद कर लीजिए, विंड, हवा। सो एक make, make a mixture of the dry sand with the sawdust और powder dry leaves. Keep this mixture on a plate or a newspaper. Look at this mixture carefully. Can the two different components be made out easily? अब क्या कहा गया है इन्हों, एक मिट्टी लीजिए, और कुछ ड्राई लीव्स का पाउडर लीजिए। क्या आप इन दोनों को अलग कर सकते हैं इजली? नहीं ना। सो हैंड पिकिंग से तो बिल्कुल भी नहीं। Now take your mixture to an open ground and stand on a raised platform. Put the mixture in a plate or a sheet of paper and hold the plate or the sheet of the paper containing the mixture at your shoulder height. Tilt it slightly so that the mixture slides out slowly. What happens? Do both the sand and the sawdust or the powder leaves fall at the same place? Is there a component that blows away? Does the wind manage to separate the two components? So इसमें ना विनोइंग का मेथड बताया गया है। विनोइंग कैसे करते हैं हम? जैसे कि आप इस लेडी को पिक्चर में देख सकते हैं कि वो एक टेबल के ऊपर खड़ी है और काफ़ी ऊंचाई से ना उस चीज़ को धीरे धीरे करके नीचे गिरा रही है, थोड़ा टेढ़ा करके, टिल्ट करके। सो, वो क्या होएगी, जब हवा चल रही होएगी तो हवा में वो जो मिक्सचर होएगा, वो जो हैवियर मिक्सचर होगा वो तो अलग हो जाएगा और जो लाइटर मिक्सचर होएगा वो हवा में उड़ के अलग हो जाएगा। So this method of separating components of mixture is called winnowing. Winnowing is used to separate heavier and the lighter components of a mixture by wind or by blowing air. जिस दिशा में हवा चलेगी उस दिशा में तो जो हल्की हल्की चीज़ें होएंगी, लाइटर कंपोनेंट होएगा वो तो उधर चला जाएगा और बाकी नीचे। जैसे कि आप देख सकते हैं गेहूं है, गेहूं जो हैवी होते हैं, गेहूं तो नीचे अपना आ रहे हैं इस वे में, और जो भी डस्ट है, हस्क है, वो उधर की साइड जा रही है, है ना। तो ये आपका था विनोइंग। नेक्स्ट है सीविंग। सीविंग क्या होता है, आपने कभी देखा होगा जहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रही होती है। सॉरी, इससे पहले एग्जांपल कर लेते हैं फ्लोर मिल का, ज़्यादा आसानी से समझ आएगी। आपने देखा होगा आपकी मदर जब भी आटा गूंथती है तो उसको पहले छानती है, तो आप उसको क्या कहते हो? सिविंग। मतलब अलग कर रही हैं, जो भी उसकी इम्प्योरिटीज़ होंगी वो साइड से उसमें रह जाएंगी, है ना, इसमें रह जाएंगी जो भी इम्प्योरिटीज़ होंगी, जो आटा होएगा वो अपना नीचे थाली में रह जाएगा। So in a flour mill, impurities like husk and the stones are removed from the wheat before grinding it. Usually a bag full of the wheat is poured on a slanting sieve. The sieve uh, removes pieces of the stone, stalk and husk that may still remain with the wheat after threshing and winnowing. Threshing के बाद, विनोइंग के बाद भी कुछ चीज़ें रह जाती हैं, हल्के छोटे छोटे पत्थर आ जाएं, हस्क आ जाए, आ, तो वो चीज़ तो रह ही जाती है आटे में। तो उसके बाद वो कैसे रिमूव किया जाता है? छान के, है ना। तो ऐसे ही आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट पे जाएं तो आप वहाँ पे देखोगे जो भी वो रेता होता है ना, उसको पहले छाना जाता है। उनकी एक मशीन सी होती है जो कि आप इसमें देख सकते हैं पिक्चर में, उसको छाना जाता है, तभी उस रेत को आगे कंस्ट्रक्शन में यूज़ किया जाता है, है ना, ताकि वो जो भी इम्प्योरिटीज़ हैं, कंकड़ है, पत्थर है, वो अलग से निकल जाए।
तो यहाँ तक ही करेंगे आज हम। नेक्स्ट वीडियो में आपका नेक्स्ट टॉपिक आगे करेंगे सेडिमेंटेशन, डेकेंटेशन एंड फिल्ट्रेशन और एक इवेपोरेशन भी है इसके साथ साथ, ये इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।